अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। आप लोगों की दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक ठाक हैं। तो आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं करेले की रेसिपी। बहुत ही अच्छा सा स्नैक्स बनाऊंगी, आप लोग ऐसे ट्राई करिएगा, इंशाल्लाह आप लोगों को बहुत पसंद आएगा। तो सबसे पहले हमने दो करेले ले लिए हैं और हम उनको अच्छे से वॉश कर लेंगे। उसके बाद में फिर हमने ऐसे गोल शेप में इसको कट कर लिया है और इसके बीच वाला पार्ट हमने निकाल देना है। इसी तरह हमने दूसरा करेला भी कट कर लिया है और हम इसके बीच का भी पार्ट ये वाला जो है वो निकाल देंगे। तो आप देख रहे हैं करेला हमारा अच्छे से कट हो गया है और अब हम इसमें नमक लगाएंगे। तो हमने इसको ट्रांसफ़र कर लेना है एक बाउल में। तो अब हम इसमें वन टीस्पून के करीब नमक शामिल कर देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे हाथों से, ताकि नमक जो है वो करेले में पूरी तरह से मिक्स हो जाए। और फिर करेले को हम रख देंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए कम से कम। आप जितना ज़्यादा रख सकते हैं टाइम उतना रख सकते हैं। इस तरह से करेलों में अच्छा सा पानी निकल जाएगा और इसकी कड़वाहट काफ़ी हद तक कम हो जाएगी। आप देख रहे हैं मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो कम से कम तीस मिनट हो गए हैं। तो अब हम चलते हैं इसको, इसका पानी निकाल देते हैं। तो हमने करेले को एक पानी से धुल लिया है ताकि इसमें जो नमक हमने शामिल किया है और जो कड़वाहट आई हुई है वो उस पानी के साथ अच्छे से निकल जाए और हमने इसको अच्छे से ड्राई कर लेना है। तो आप देख रहे हैं ये अच्छे से इसका पानी भी निकल चुका है और हमने इसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब हम इसमें कुछ मसाले शामिल करेंगे। तो सबसे पहले हम इन चीज़ों को ऐसे फैला के रख देंगे जिससे हम मसाले की कोटिंग करें तो मसाला पूरे करेलों में अच्छे से लग जाए। हम इसमें शामिल करेंगे ज़ीरा powder half teaspoon, half teaspoon हम इसमें रेड चिली पाउडर शामिल करेंगे और हाफ़ टी स्पून हम इसमें हल्दी शामिल कर देंगे। हाफ़ टी स्पून हम इसमें आम का चूरन होता है उसका पाउडर है वो हम शामिल कर देंगे। और हम इन चीज़ों को अच्छे से कोटिंग करना है। अभी हमने इसमें शामिल करना है लेमन का जूस। तो हमने हाफ़ लेमन ले लिया है, उसको भी हम इस पर अच्छे से जूस उसका शामिल कर देंगे इसमें। इसे एक बढ़िया सा फ्लेवर आएगा, खट्टा खट्टा सा अच्छा लगता है, तो उसका बहुत ही अच्छा स्वाद आ जाता है। तो हमने इसमें नींबू को अच्छे से शामिल कर दिया है और अब हम इसको हाथों की मदद से पूरे करेले की कोटिंग कर लेंगे। इसमें हम मिला देंगे वन टीस्पून बेसन और वन टीस्पून आप कॉर्नफ्लोर शामिल कर सकते हैं। कॉर्नफ्लोर नहीं है तो चावल का आटा शामिल कर सकते हैं। उससे बहुत ही crispy सा बनता है करेला जब हम बनाएंगे तो बहुत ही क्रंच आता है। तो जब हम कॉर्नफ्लोर या फिर चावल का आटा शामिल करते हैं तो इसको हम हाथों की मदद से देखिए पूरा अच्छे से मिला देंगे ताकि इसके करेले पे एक अच्छी सी कोटिंग आ जाए। बस आप देख रहे हैं, आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा पानी शामिल कर सकते हैं, अगर करेला ज़्यादा ड्राई है तब। और अगर आप वॉश करके फ़ौरन ही करते हैं तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। तो इस तरह से हमने इसकी एक अच्छी सी कोटिंग कर ली है और हमने एक पैन को चलिए अब हम गर्म कर लेते हैं। तो पैन हमारा अच्छे से गर्म हो गया है, हम इसमें थोड़ा सा ऑयल शामिल कर देंगे। ऑयल हमको बहुत ज़्यादा शामिल नहीं करना है, बस इतना शामिल करना है जिस, जिसको हम पूरे से, पूरे पैन पे अच्छे से ग्रीस कर सकें। बस हमने इतना ऑयल शामिल करना है, ऑयल भर के शामिल नहीं करना है। तो इस तरह से हम पैन से पूरे उस पर अच्छे से ऑयल को फैला देंगे और अब हम इसमें शामिल कर देंगे जो हमने कोटिंग की हुई करेला रखा है उसको एक एक करके हम ऐसे फैला देंगे। पूरा एक साथ नहीं फैलाएंगे, नहीं तो फिर वो आपस में चिपक जाएंगे। तो ऐसे करके हमने एक एक को पूरे पैन पे फैला दिया है। तो आप देख रहे हैं ये एक साइड का अच्छे से कुक हो गया है और हम इसको अब पलट देंगे। दूसरे साइड का भी हम इसी तरह से अच्छे से कुक कर लेंगे। तो इसी तरह से हमने दोनों साइड को अच्छे से कुक कर लिया है और करेला हमारा काफ़ी अच्छा क्रंची हो गया है। आप इसको दाल चावल के साथ सर्व कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है। बढ़िया सा स्नैक्स भी बना है, आप ऐसे भी इसको खा सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है खाने में। तो अब हमारा ये करेला बनकर रेडी हो गया है, हम इसको सर्व कर लेते हैं। video अच्छी लगी हो तो video को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमने इसको सर्व कर दिया है तो आप देख रहे हैं कितना बढ़िया सा कलर भी आया हुआ है और हमारे करेले भी बहुत ही क्रंची बने हुए हैं। आप इस video को अपने फैमिली फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिए। हम आपके लिए और भी रेसिपी के साथ फिर मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।